दोस्तों, NavneetJmh की खबरों को लाइक करें, इसके बाद पहली बार आए चैनल पर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल के आइकन को दबाकर ऑल कर लें ताकि हमारी खबरें पहुंचे सबसे पहले। नाम है एच और इस वक्त कुछ खबरें जो हैं बड़ी बड़ी निकल कर आ रही हैं। आपको बता दें, पहली बड़ी खबर कमालगंज उत्तर प्रदेश कानपुर से निकल कर आ रही है। दरअसल आपको बता दें, कुपोषण को जड़ से मिटाने के लिए अब नौनिहालों को देसी घी और दूध का पाउडर मिलेगा। ये बड़ी जानकारी जो है निकल कर सामने आ रही है। आपको बता दें, गर्भवती और धात्री महिलाओं को भी इसका वितरण होगा। सोमवार को आजीविका मिशन के अंतर्गत गठित स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को घी और दूध के पैकेट प्राप्त करा दिए गए हैं। अहम चीज़ है, आपको बता दें, अभी तक जो है घी और दूध नहीं मिल पा रहा था क्योंकि इनके पास था ही नहीं। कभी बजट का अभाव था, पैसे की कमी थी और विभिन्न कारण थे जिस वजह से घी और दूध जो है लाभार्थियों तक नहीं पहुंच पा रहा था। अब एक बड़ी खबर आ रही है, आज आपको बता रहे हैं दूध और घी का पैकेट उपलब्ध करा दिया गया है स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को, और समूह द्वारा इन्हें आंगनबाड़ी केंद्रों पर कार्यकर्ताओं व सहायिकाओं से बंटवाया जाएगा। वहीं कई सवाल भी खड़े हो रहे हैं जब सूखा राशन वितरण प्रणाली पहले आज से दो तीन महीने पहले शुरू हो चुकी है, इसके बाद अब जनवरी से बंटवाने की प्रक्रिया की जा रही है। वहीं कई ऐसे जनपद हैं जहां पर अभी भी अव्यवस्थाएं हैं। आखिरकार कहाँ हीला हवाली हो रही है, क्या अधिकारी पैसे खा रहे हैं, क्या वाकई में शासन ने इन्हें पैसा नहीं दिया है? बहुत सारे सवाल जो हैं निकल कर सामने आ रहे हैं और ऐसे सवाल लाभार्थी भी पूछ रहे हैं, चूँकि उनको जानकारी होती है कि जो गेहूं चावल के साथ सूखा दूध और घी के पैकेट मिलेंगे, लेकिन जब उन्हें उपलब्ध नहीं कराए जाते हैं और बताया जाता है आंगनबाड़ी कर्मी द्वारा कि उन्हें खुद ही स्वयं सहायता समूह द्वारा नहीं प्राप्त हुए हैं तो वह कैसे दे। अब ऐसे में लाभार्थी सोचते हैं कि जो है आंगनबाड़ी कर्मी झूठ बोल रहे हैं। अब सच्चाई क्या है ये तो हम लगातार आपको बताते ही रहते हैं। अभी भी बहुत सारे जनपद उत्तर प्रदेश में हैं जहां पर घी और दूध बटा ही नहीं है। अब किस किस जनपद में घी और दूध नहीं बटा है ये आप ही बता सकते हैं। आपके जनपद में अगर बटा है तो बताइए, नहीं बटा है तो उस जनपद का नाम मेंशन करिए। सबसे बड़ी बात है यहाँ पर कमालगंज से निकल कर आ रही है, यहाँ पर फाइनली घी और दूध के पैकेट प्राप्त करा दिए गए हैं और जल्द ही इनका वितरण किया जाएगा। समूह द्वारा इन्हें आंगनबाड़ी केंद्रों पर कार्यकर्ताओं व सहायिकाओं से बंटवाया जाएगा। विकासखंड के दो सौ बहत्तर आंगनबाड़ी केंद्रों पर पैंसठ स्वयं सहायता समूह पुष्टाहार वितरण का कार्य कर रहे हैं। तो बड़ी जानकारी है, आपको बता दें, एक गोदाम से राशन सामग्री उठाकर उनके पैकेट बनाकर आंगनबाड़ी केंद्रों पर उपलब्ध कराते हैं। अब सूखा दूध और देसी घी भी उपलब्ध कराया जाएगा। इस चीज़ को नोट करना है जो आपको बता रहे हैं हम। विकासखंड दो सौ बहत्तर आंगनबाड़ी केंद्रों पर पैंसठ स्वयं सहायता समूह पुष्टाहार वितरण का काम कर रहे हैं और ये गोदाम से राशन सामग्री उठाकर उनके पैकेट बनाकर केंद्रों पर उपलब्ध कराते हैं। और अब यही समूह जो है सूखा दूध, देसी घी भी जो है उपलब्ध कराएंगे। आपको यहाँ पर यह भी जानना बहुत ही ज़रूरी है, क्षेत्र पंचायत कार्यालय परिसर स्थित सीडीपीओ कार्यालय में सोमवार यानी कि आज समूह की महिलाओं को दूध और घी के पैकेट उपलब्ध करा दिए गए हैं। बड़ी अहम जानकारी जो है निकल कर आ रही है।
समूह मंगलवार को आंगनबाड़ी केंद्रों पर ये सामान जो है उपलब्ध करा देंगे और मंगलवार से ही लाभार्थियों का जो है ये सामग्री वितरित करना शुरू कर दी जाएगी। अब एक बार हम फिर से बता देते हैं आपको जो है लाभार्थियों को किस हिसाब से सामग्री वितरित की जाएगी। लगातार हम बताते रहते, फिर भी बता दे रहे हैं, लेकिन अनुरोध रहेगा चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर एक अपडेट जो है मिलती रहे। साथ ही बेल को दबाकर ऑल कर लीजिए, लाइक और शेयर करना मत भूलिए। आपको बता देते हैं छः माह से तीन वर्ष के बच्चों को 400 ग्राम दूध पाउडर, साढ़े चार सौ ग्राम देसी घी का पैकेट दिया जाएगा। अब सवाल आता है तीन से छः वर्ष के बच्चों के लिए 400 ग्राम दूध पाउडर, वहीं गर्भवती धात्री महिलाओं को साढ़े सात सौ ग्राम दूध पाउडर और साढ़े चार सौ ग्राम घी दिया जाएगा। अब इस मामले में बयान निकल कर आ रहा है सीडीपीओ सुचेता दुबे का। इनका कहना है कि जिन समूह की महिलाएं सोमवार को दूध और घी ले जा चुकी हैं उनके गांव में मंगलवार से ही वितरण शुरू हो जाएगा। कार्यकर्ता व महिला समूह समूह की महिलाएं हैं, मिलकर काम करेंगी। आंगनबाड़ी सहायिका साधना चतुर्वेदी ने बताया कि इससे लाभार्थियों को अतिरिक्त पोषक तत्व मिल जाएंगे। अहम चीज़ क्या है, जो समूह आज ले गए हैं वो कल से ही वितरण करना शुरू कर देंगे, जो नहीं ले जा पाए हैं वो अगले दिन से वितरण करना शुरू करेंगे। दूसरी खबर आपको बता रहे हैं, तस्वीर देखिए, तस्वीर दरअसल बहुत कुछ कहती है। ये मांगों को लेकर प्रदर्शन हो रहा है, इसमें आप देख रहे हैं। चलिए अहम खबर आपको बता देते हैं। दरअसल यह बिहार से खबर है और दरअसल यहाँ पर जो है विरोध प्रदर्शन अभी भी जारी है। ओटीपी के माध्यम से टीएचआर वितरण में लाभुक और सेविकाओं के साथ उत्पन्न हो रही समस्या को लेकर बिहार के गया जिले के टनकुप्पा प्रखंड कार्यालय में आंगनबाड़ी सेविका संघ द्वारा एक दिवसीय धरना प्रदर्शन किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता संचालन संघ की अध्यक्ष उर्मिला देवी ने किया। उर्मिला देवी ने बताया कि सरकार द्वारा स्मार्टफोन के माध्यम से टीएचआर लाभुक के बीच वितरण करना शुरू कर दिया गया है। लाभुक के मोबाइल पर मिलने वाले ओटीपी के आधार पर टीएचआर देना है। आपको बता दें आंगनबाड़ी कर्मी लगातार विरोध कर रहे हैं, इसके बावजूद भी जो है सरकार झुकने को तैयार नहीं है। बिहार की लगातार आदेश आ रहे हैं। अभी हमने आपको आदेश नहीं दिखाया, एक आदेश और आया कि ओटीपी के माध्यम से ही जो है पुष्टाहार जो है वितरित होगा, इसके बिना पुष्टाहार नहीं वितरित होगा। इसी को लेकर आंगनबाड़ी कर्मी जो है चाहे बिहार के गया से हो या फिर अन्य जनपद से, सभी जगह पर विरोध कर रहे हैं। आपको बता दें ओटीपी प्रणाली से टीएचआर का लाभ जो है लाभुकों को नहीं मिल पा रहा। आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के लाभार्थी का सत्यापन यूजर आईडी एवं पासवर्ड से लॉगिन करने पर सत्यापन फेल बताता है, यानी कि सत्यापन नहीं हो पा रहा है। कई आंगनबाड़ी केंद्र पर विभाग द्वारा आवंटित स्मार्ट मोबाइल जो है खराब हो गए। हाल ही में जो है मोबाइल दिए भी गए थे। अब आंगनबाड़ी कर्मियों का कहना है कि कुछ जो है आंगनबाड़ी केंद्रों पर मोबाइल जो दिए गए थे वह खराब हो चुके हैं और ठीक कराने के लिए विभाग को सेविका द्वारा पत्र भी लिखा गया है, परंतु मोबाइल को ठीक अभी तक नहीं कराया गया। अब ऐसे में वैकल्पिक की व्यवस्था क्या है इसके बारे में भी विभाग नहीं बता रहा है। मोबाइल में लगाई गई सिम कार्ड एवं मंथली मोबाइल रिचार्ज की राशि विभाग द्वारा नहीं दी गई। अब ऐसे में दूसरी समस्या जो है इन कर्मियों के ऊपर आ पड़ी है। सवाल यहाँ पर यह है कि जब मंथली मोबाइल रिचार्ज की राशि या फिर सिम कार्ड उपलब्ध नहीं कराया गया है तो ये सब जानकारी कैसे दी जाएगी। यही सवाल जो है आंगनबाड़ी कर्मी पूछ रहे हैं धरना प्रदर्शन के दौरान। धरना पर बैठी सेविका संघ को समाज सेविका जो है श्वेता सिंह यादव एवं सुमो द्वारा समर्थन करते हुए धरना स्थल पर बैठकर मांगे पूर्ण करने की मांग की। धरना पर बैठी आंगनबाड़ी सेविका धरना समाप्ति के पश्चात टीएचआर का वितरण पंजी संधारण के तहत की जाने की मांग सहित पंजी यानी पंजिका के तहत लंबित मांगें सभी पूरा करने की भी मांग, मांगों का जो है ज्ञापन सीडीपीओ को सौंपा है। तो ये जो है अहम खबर है, खबर वही है, लेकिन सवाल यहाँ पर ये है कि इस बार आंगनबाड़ी कर्मियों ने आरोप लगाए हैं कि मोबाइल भी सही तरीके से काम नहीं कर रहे हैं, मंथली मोबाइल रिचार्ज भी नहीं दिया जा रहा है। तो यहाँ पर दो तीन आरोप जो है लगाए गए हैं। अब ऐसे में विभाग इनकी सुनवाई कब करेगा और कब जो है ये समस्याएं ठीक होगी, ये तो जो है विभागीय अधिकारी या फिर शासन ही बता सकता है।
तीसरी बड़ी।
खबर जो है और अंतिम बड़ी खबर है दरअसल उत्तर प्रदेश के बलिया बैरिया से निकल कर आ रही है। यहाँ पर जैसा कि हम लगातार कह रहे हैं कि कुछ लाभार्थी जो है आंगनबाड़ी कर्मियों के ऊपर आरोप लगा रहे हैं और ऐसा ही मामला यहाँ पर बलिया में निकल कर आया है। दरअसल आंगनबाड़ी का पोषाहार वितरण के मामले में पहले से ही पूरी व्यवस्था पर सवाल उठ रहे हैं। वहीं स्वयं सहायता समूह की ओर से पोषाहार की सामग्री आंगनबाड़ी केंद्रों पर उपलब्ध कराने की व्यवस्था लागू हुई तो सभी को खुशी हो गई कि अब पोषाहार वितरण में भ्रष्टाचार कम होगा और पारदर्शी तरीके से लाभार्थियों को लाभ मिलेगा। लेकिन यह व्यवस्था पहले से ही खराब हो गई। तहसील क्षेत्र में लगभग सभी गाँव में ऐसी शिकायतें मिल रही हैं। आंगनबाड़ी केंद्रों पर दिया जाने वाला दाल और घी स्वयं सहायता समूह के पदाधिकारी ही खा जा रहे हैं। ऐसे हाल हैं। अब सवाल यहाँ पर ही जब इतनी ज़्यादा खबरें उठ रही हैं तो शासन के नुमाइंदे, मंत्रियों या फिर उत्तर प्रदेश के मुखियाओं क्या कर रहे हैं और आखिरकार यह प्रक्रिया सफल क्यों नहीं हो पा रही ज़मीनी स्तर पर, ये बड़ा सवाल है। अगर बजट दिया गया है तो बजट क्या कागजों में दिखाया जा रहा है, ये भी बड़ा सवाल है। इसी को लेकर जो है विरोध प्रदर्शन अब शुरू हो गया है। आपको बता दें जो है एक शिकायती पत्र जो है समाज सेवी राम कुमार सिंह सहित जो है अन्य लोगों ने जिलाधिकारी को दिया है और पत्र में आरोप लगाया है कि जिम्मेदार अधिकारियों व कर्मचारियों की मिली भगत से अधिकांश स्वयं सहायता समूह के अध्यक्ष बच्चों का पोषाहार बच्चों में वितरण करने के बजाय खुद ही गबन कर लिए हैं। पोषाहार का मतलब आप सूखा राशन से ही समझिए। बच्चों को दाल व घी उपलब्ध कराने के लिए उनके खातों में जो रकम भेजी गई थी उसका सभी ने बंदरबाट कर लिया, ये आरोप लगाए जा रहे हैं। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता स्वयं सहायता समूह के संचालकों से बार बार आग्रह करती रही कि बच्चों का पोषाहार बच्चों में वितरित किया जाए, लेकिन समूह के पदाधिकारी इस मामले में संतोषजनक जवाब नहीं दे रहे हैं। तो ये मामला बहुत ही गर्म है क्योंकि आंगनबाड़ी कर्मी इस बार जो है कोई भी लापरवाही नहीं कर रहे हैं, लेकिन स्वयं सहायता समूह की महिलाओं पर आरोप बड़े बड़े लग रहे हैं। आखिरकार वह घी और दूध क्यों नहीं ला रहे हैं। अब इस मामले में उप जिलाधिकारी बैरिया प्रशांत कुमार नायक का बयान भी यहाँ पर लिखा हुआ है। बयान के अनुसार आंगनबाड़ी के बच्चों में यदि दाल और घी का वितरण नहीं हुआ तो इस मामले की जांच कर दोषियों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। यानी कि उप जिलाधिकारी के बयान के अनुसार स्पष्ट होता है कि आंगनबाड़ी केंद्रों में दाल और घी का वितरण होना चाहिए। अगर पैसा का अभाव होता तो उप जिलाधिकारी महोदय ये कहते कि पैसा नहीं है, इस कारण से वितरण नहीं हो रहा। अब यहाँ पर जांच की बात की जा रही है, इसका मतलब वितरण के लिए बजट था। वहीं उप जिलाधिकारी का कहना है कि जिन जिन गाँव में ऐसा हुआ वहाँ के लाभार्थी इसकी लिखित शिकायत दें तो तत्काल जो है कार्रवाई की जाएगी। खैर देखने वाली बात ये होती है कि आखिरकार हिलावाली कहाँ हो रही है और निश्चित तौर पर जांच होगी और कार्रवाई भी होगी। अब कब तक होती है तो भविष्य बताएगा। आप कमेंट में जरूर बताइए कि आपके जनपद में अगर लापरवाही हो रही है तो। हम मिलते हैं नई अपडेट, बने रहे हमारे साथ। नमस्कार।